Welcome to LearnTogether. मैं हूं संजना और हम लोग देख रहे हैं Bihar STET second paper history को। तो हम लोग history सब्जेक्ट देख रहे हैं और जैसे कि इसके पहले एक चैप्टर हो चुका है और पिछले जो पेपर वन था तो पेपर वन से बहुत सारे क्वेश्चंस इसमें से जो हैं वो एग्जाम्स में आए थे, वो देखने को मिला है। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि हमारा अब हमारा जो चैप्टर है उसको हम देखेंगे। तो चैप्टर कौन सा है, लेखन कला और शहरी जीवन। तो अब हम लोग लेखन कला और शहरी जीवन से संबंधित जितने भी प्रश्न हैं जो कि परीक्षा में पूछे जाने संभावित हैं उन्हें हम देखेंगे। तो आते हैं अपने प्रश्न पर। निम्नलिखित में से विश्व की प्राचीनतम सभ्यता कौन सी है? तो कौन सी सभ्यता इसमें से है जो कि विश्व की प्राचीनतम सभ्यता है? तो ये सभ्यता जो है ये है मेसोपोटामिया की सभ्यता। कौन सी है? मेसोपोटामिया की सभ्यता जो है वो विश्व की सबसे प्राचीन सभ्यताओं में से एक है। तो राइट आंसर ऑप्शन डी। अगला है मेसोपोटामिया की सभ्यता किस नदी के किनारे विकसित हुई? तो मेसोपोटामिया की जो सभ्यता है वो दजला फरात नदी के किनारे क्या हुई थी, विकसित हुई थी। Right answer option D. आगे देखेंगे एरेक तथा एरेक तथा सुमेर के राजा की उपाधि किसने धारण की थी? तो एरेक तथा सुमेर के राजा की जो उपाधि है वो लुगल जग्गिसी ने धारण की थी। किसने? लुगल जग्गिसी ने धारण की थी। Right answer option B. अगला है बेबीलोन नगर का प्रमुख देवता कौन था? तो बेबीलोन नगर का जो प्रमुख देवता था वो मर्दुक था। कौन था? Marduk. Right answer is option A. अगला है अक्काद का शासक सारगन किस वर्ष गद्दी पर बैठा? अक्काद का शासक सारगन जो है वो किस वर्ष गद्दी पर बैठा? तो ये तेईस सौ पचास ईसा पूर्व में गद्दी पर बैठा। Right answer option D. Mesopotamia की लिपि थी, मेसोपोटामिया की जो लिपि थी वो कैसी लिपि थी? तो ये कीलाक्षर लिपि थी। कैसी थी? कीलाक्षर लिपि थी। Right answer option B. Mesopotamia की प्रमुख उपज कौन सी थी? तो मेसोपोटामिया की प्रमुख जो उपज थी ये गेहूं थी। कौन थी? गेहूं थी। Right answer option A. अगला है झूलते बाग किस सभ्यता की देन था? झूलते बाग किस सभ्यता की देन था? तो ये बेबीलोनियन सभ्यता की देन था। Right answer option B. पीली नदी किसे कहते हैं? तो पीली नदी हांग हो को कहते हैं। किसे? हांग हो को कहते हैं। Right answer option C. आगे है बुक ऑफ जेनेसिस में उल्लेखित शिमार नगर की पहचान किससे की गई? तो ये किससे की गई? तो सुमेर से की गई। Right answer option C.
अगला है, असीरिया का अंतिम महान शासक कौन था? तो असीरिया का अंतिम महान शासक जो था वो असुर बनीपाल था। कौन था? असुर बनीपाल था। राइट आंसर ऑप्शन डी। अगला है, कीलाकार लिपि का आरंभ कहाँ हुआ था? कीलाकार लिपि का जो आरंभ है ये कहाँ हुआ था? तो ये सुमेर में हुआ था। राइट आंसर ऑप्शन ए। अगला है, पट्टदाशमिक प्रणाली किस सभ्यता से संबंधित है? पट्टदाशमिक प्रणाली जो है ये किस सभ्यता से संबंधित है? तो ये मेसोपोटामिया की सभ्यता से संबंधित है। राइट आंसर ऑप्शन सी। विशेष रूप से गणित का विकास कहाँ हुआ? तो विशेष रूप से गणित का जो विकास है ये बेबीलोन में हुआ। कहाँ हुआ? बेबीलोन में हुआ। राइट आंसर ऑप्शन बी। आगे है, मेसोपोटामिया की देवी इन्नाना का संबंध था। मेसोपोटामिया की देवी थी इन्नाना, इनका संबंध किससे था? तो प्रेम और युद्ध से था। किससे था? प्रेम और युद्ध से। राइट आंसर ऑप्शन ए। आगे है, असुर बनियाल कहाँ के शासक थे? तो असुर बनियाल असीरिया के शासक थे। Assyria. Right answer is option A. अगला है, मेसोपोटामिया के ऊर देवता संबंधित थे। मेसोपोटामिया के जो ऊर देवता थे वो किससे संबंधित थे? तो वो चंद्र से संबंधित थे। राइट आंसर ऑप्शन बी। अगला है, गिलगेमिश महाकाव्य का संबंध किससे है? तो गिलगेमिश महाकाव्य का जो संबंध है वो मेसोपोटामिया से है। राइट आंसर ऑप्शन बी। आगे देखेंगे, संसार का पहला विधि निर्माता कौन है? तो संसार का पहला विधि निर्माता जो है वो हम्मुराबी है। कौन है? हम्मुराबी है। Right answer is option A. आगे देखेंगे, डेगन देवता का मंदिर कहाँ बनवाया गया था? तो डेगन देवता का मंदिर जो है वो मारी में बनवाया गया था। राइट आंसर ऑप्शन ए। अगला है, हम्मुराबी का की विधान संहिता में कितने अनुच्छेद थे? तो हम्मुराबी के विधान संहिता में दो सौ पचासी अनुच्छेद थे। Right answer is option A. इसी प्रकार से हमारे और भी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल के साथ में बने रहे। वीडियो अगर अच्छा लगे तो इसे लाइक शेयर कीजिए और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।